नमस्कार, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से competition Community का ये खास initiative fast track revision course में। टारगेट है हमारा CGPSC का प्रारंभिक परीक्षा 2019 और 20। वक्त बहुत कम बच गए हैं, तो आप लोग भी अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए और अच्छे तरीके से रिवाइज करने के लिए FAST_TRACK_REVISION कोर्स से जरूर जुड़ें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों तक शेयर कीजिए और वीडियोस अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। घर बैठे अगर CGPSC की तैयारी व्यापक रूप से करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल कोर्स से भी जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर लें या फिर हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल कर लें। और कल मैंने एक लाइव सेशन में अनाउंसमेंट भी किया था कि इस FAST_TRACK_REVISION सेशन का अंत हो रहा है 31 जनवरी 2020 को और 2 फरवरी 2020 को आप लोगों के लिए एक राज्य स्तरीय मेगा टेस्ट का आयोजन किया जा रहा है, बिल्कुल मुफ्त। तो उस टेस्ट को किस तरह से दिया जाएगा, ऑनलाइन मोड किस तरह से होगा, ऑफलाइन मोड किस तरह से होगा, तो आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें और वेबसाइट पर जो नंबर्स दिए गए उन नंबर्स पर कॉल करके सारी जानकारी ले सकते हैं। आपकी स्क्रीन के नीचे में भी कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन के लिए या फिर अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल, कॉल कर लें। ठीक है, एक बार फिर से शेड्यूल बता देता हूँ किस तरह से हमारा रिवीजन का सेशन चल रहा है। सुबह के 8 बजे हम लोग पॉलिटी के क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं। फेज 1 हमारा एफटीआर का चल रहा है। शाम को 5 बजे हम लोग छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर के वीडियोस डिस्कस कर रहे हैं और रात को 8 बजे हम लोग छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन के फेज 1 के बाद हम लोग बाकी सब्जेक्ट्स रिवाइज करेंगे। तो आप लोग जितने भी वीडियोस आपको दिन भर में 3 वीडियोस मिल रहे हैं, तीनों वीडियोस को आप लोग रिवाइज जरूर कीजिएगा। आपका कहा गया था, आपको कहा गया था कि संडे को आप लोगों को इकोनॉमिक सर्वे और बजट के वीडियोस मिलेंगे, तो कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से वो आपको वीडियो नहीं मिला है। बहुत जल्द आप लोगों को इकोनॉमिक सर्वे और बजट के वीडियोस भी अवेलेबल करवा दिए जाएंगे। तो चलिए आज का डिस्कशन शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में मैं कुछ छत्तीसगढ़ से रिलेटेड स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी के बारे में डिस्कस करूंगा और एक दो क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग मिसलेनियस से भी संबंधित क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि हर साल स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी से रिलेटेड आप लोग देखते हो कि एक या दो क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो चलिए आप लोगों के लिए पहला क्वेश्चन है, भारतीय बैडमिंटन संघ द्वारा जारी हालिया रैंकिंग के अनुसार छत्तीसगढ़ की आकर्षी कश्यप को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। आपको ये बताना है कि आकर्षी कश्यप कहाँ की निवासी हैं। आकर्षी कश्यप बैडमिंटन से जुड़ी छत्तीसगढ़ को स्टेट यानी कि नेशनल लेवल पे पहचान दिलाने में इनका एक बहुत बड़ा योगदान है। तो आप बताइए कि आकर्षी कश्यप छत्तीसगढ़ के कहाँ की निवासी हैं। तो इसका सही जो जवाब होगा वो होगा भिलाई। आपका अगस्त 2019 में भारतीय बैडमिंटन संघ की तरफ से जारी हालिया रैंकिंग के अनुसार आकर्षी कश्यप को पूरे देश में दूसरा रैंक प्राप्त हुआ था।
अब यहाँ पर आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा, मैंने पहले भी बताया था कि क्या आकर्षी कश्यप साइना नेहवाल या फिर पीवी सिंधु से भी आगे हैं। तो पीवी सिंधु और साइना नेहवाल जो है नेशनल टूर्नामेंट नहीं खेलते, उन लोग इंटरनेशनल टूर्नामेंट ज़्यादा खेलते हैं, तो इसीलिए नेशनल रैंकिंग में उन लोगों का स्थान जो है नीचे रहता है, क्योंकि नेशनल टूर्नामेंट उन लोग बहुत कम खेलते हैं। तो छत्तीसगढ़ की एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है बैडमिंटन से संबंधित स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी आकर्षी कश्यप, ये रहने वाली है भिलाई की, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का जो हमारा सही जवाब जो होगा वो भिलाई होगा। ये भी पूछा जा सकता है आकर्षी कश्यप किस खेल से संबंधित है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि आकर्षी कश्यप जो है आपके बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, ठीक। और एक और बैडमिंटन से संबंधित ही इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं बैडमिंटन से संबंधित। तो जो अगला प्रश्न है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने यूनाइटेड इंटरनेशनल चैंपियनशिप के तहत एकल बैड-, एकल बैडमिंटन प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? ऑप्शन है आपके सामने आकर्षी कश्यप, दूसरा ऑप्शन है मनीषी सिंह, तीसरा ऑप्शन है दीपेश सिन्हा और चौथा ऑप्शन है अमरदीप खरे। बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। हाल ही में यूनाइटेड इंटरनेशनल चैंपियनशिप का आयोजन किया गया आपका दुबई में, इसी दिसंबर के महीने में किया गया और इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता है और इनका जो नाम है वो है मनीषी सिंह, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब भी होगा मनीषी सिंह। मनीषी सिंह कौन से जिले की रहने वाली है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मनीषी रहने वाली है आपके कोरबा की, ठीक है। तो बैडमिंटन खेल से जुड़े हुए छत्तीसगढ़ के दो पर्सनैलिटी का नाम आप लोगों को याद रखना है। पहला कौन हो गई? पहला हो गई आपकी आकर्षी कश्यप और दूसरा नाम क्या हो गया? मनीषी सिंह। आकर्षी कश्यप रहने वाली हैं भिलाई की और मनीषी सिंह रहने वाली हैं कोरबा की। दोनों का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, बैडमिंटन खेल से जुड़ी हुई दोनों इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी हैं छत्तीसगढ़ से, ठीक है। चलिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट का प्रश्न है वो है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी ने रणजी ट्रॉफी 2019-20 में दोहरा शतक लगाया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनने की बहुत हद तक संभावना है। तो आपके सामने जो ऑप्शन है वो है अजय मंडल, दूसरा नाम है अमनदीप खरे, तीसरा नाम है हरप्रीत सिंह भाटिया और चौथा नाम है सुधेश कुमार। आंसर बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संभावना बनता है यहाँ से प्रश्न बनने का। तो मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, मैं एक बात फिर से बता दे रहा हूँ, जो जो क्वेश्चंस के आंसर आप लोगों को पता होगा ना, नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट कमेंट करते चलिएगा। और लास्ट में आप ये भी बताइएगा कि आपने टोटल में से टोटल कितना सही किया है। और अगर आपको लगता है कि 15 क्वेश्चन या 14 क्वेश्चन में से आपने 12, 13, 10 किया है, तो आप लोगों का जो मोटिवेशन लेवल है ना खुद पे खुद बढ़ता जाएगा। तो मोटिवेटेड रहना बहुत ज़रूरी है इस वक्त पे। चलिए, तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है आपका ऑप्शन ए अजय मंडल।
ठीक है, अजय मंडल कौन से जगह के रहने वाले हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये हैं राजनांदगांव के रहने वाले। ये छत्तीसगढ़ के दूसरे ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने रणजी ट्रॉफी में दोहरा शतक लगाया है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। ये जो नाम है अजय मंडल, ये छत्तीसगढ़ के दूसरे क्रिकेटर हैं जिन्होंने रणजी ट्रॉफी में दोहरा शतक लगाया है, राजनांदगांव के रहने वाले हैं। तो पहला नाम कौन है जिन्होंने दोहरा शतक लगाया है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पहले छत्तीसगढ़ के कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने दोहरा शतक लगाया है, और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, और इनका नाम है अमनदीप खरे। ठीक है, अब यहाँ पर अजय मंडल ने जो टोटल रन बनाए इस टूर्नामेंट में, इनका रन है टोटल 241। ठीक है, इन्होंने टोटल जो है 301 गेंदों का सामना किया है। अगर ज़्यादा डीप पूछा जाए तो ये चीज़ें भी आप लोगों को पता होना चाहिए। 301 गेंदों का सामना किया है, दो इन्होंने छक्के लगाए हैं, और इसके अलावा इनके इस पारी में चौकों की संख्या है 32। ठीक, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब जो सबसे पहला दोहरा शतक लगाया था अमनदीप खरे ने, उन्होंने बनाया था 210 रन। तो अब यहाँ पर अजय मंडल जो है सबसे अधिक रन बनाने वाले एक पारी में भी खिलाड़ी बन गए हैं। कितना इन्होंने बनाया? 241 रन। और यहाँ पर एक बात यहाँ पर समझिएगा कि अमनदीप खरे कहाँ के रहने वाले हैं? अमनदीप आपके रहने वाले हैं दुर्ग जिले के। ठीक है, तो इस तरह से दो नाम यहाँ पर ध्यान रखिएगा आप लोग, एक अजय मंडल, इन्होंने हाल ही में दोहरा शतक लगाया है, और दूसरा नाम आप लोगों को क्या रखना है, अमनदीप खरे, इन्होंने पहला शतक लगाया था। अब यहाँ पर इतनी बातों को आप लोग समझ गए तो रणजी ट्रॉफी के बारे में एक फैक्ट और समझ लीजिए कि रणजी ट्रॉफी जो 2019 और 20 का आयोजन किया जा रहा है, इसमें छत्तीसगढ़ को 5 मैचों की मेजबानी भी मिली है। ठीक, 5 मैचों की मेज़बानी छत्तीसगढ़ को भी मिला है। नया रायपुर में आपका अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम स्थित है, तो उस 5 मैचों की मेज़बानी जो है वो कर रहा है। और इसके अलावा एक बात और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, वो आपको ये ध्यान रखना है कि छत्तीसगढ़ क्रिकेट टीम के वर्तमान समय में कप्तान कौन है? कौन है? हरप्रीत सिंह भाटिया, नाम आप लोगों को याद रखना है। और छत्तीसगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन के अध्यक्ष किन्हें हाल ही में नियुक्त किया गया है, मैंने आपको बताया भी था। चलिए आप लोग जवाब देकर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि एक दो दिन पहले ही मैंने बताया था कि छत्तीसगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है। और एक बात और बताइए कि छत्तीसगढ़ के पहले ऐसे कौन से व्यक्ति हैं जिनको कि बीसीसीआई में काउंसलर नियुक्त किया गया है। ये दोनों का नाम मैंने दो दिन पहले बताया था, उसको आप लोगों को रिकॉल करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में उस उनका नाम जो है आप लोगों को बताना है। ठीक है, चलिए इसके बाद जो आप लोगों का नेक्स्ट का क्वेश्चन है, हाल ही में छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी ने एशियन बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप 2019 में गोल्ड मेडल जीता है?
छत्तीसगढ़ के कौन से खिलाड़ी ने Asian body body building championship 2019 में गोल्ड मेडल प्राप्त किया है? ऑप्शन है आपके सामने रोहिणी दत्त, निशा भोयर, अर्चना दास या फिर दुर्गेश नंदिनी। बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप 2019 छत्तीसगढ़ की उस खिलाड़ी का नाम क्या है? चलिए तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, छत्तीसगढ़ के उस खिलाड़ी का नाम है आपका निशा भोयर। ठीक है, निशा भोयर, यानी कि इस क्वेश्चन का सही जो जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। ठीक है, इस आपका बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप 2019 का आयोजन कहाँ किया गया था? नेपाल में किया गया था, ध्यान में रखिएगा। निशा भोयर कहाँ की रहने वाली है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। तो याद रखिएगा, निशा भोयर कहाँ की रहने वाली है? निशा भोयर रहने वाली है दुर्ग की। और यह जो चैंपियनशिप है आयोजित किया गया था आपका एशियन बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप 2019 का जो आयोजन है आपका नेपाल में किया गया था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। और निशा भोयर को किस कैटेगरी में गोल्ड मेडल मिला है उसको भी याद में रखिएगा, ये है fitness model category, fitness model category. और निशा भोयर कौन से खेल से जुड़ी हुई हैं? तो बॉडी बिल्डिंग स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अगर निशा भोयर से संबंधित उनके खेल के बारे में पूछा जाता है या आपको सही मिलान वाले क्वेश्चंस आ जाते हैं, जैसे पूछा जाता है कि आप मनीषी सिंह यहाँ पर दे दिया, आकर्षी कश्यप दे दिया, या आपका अमनदीप खरे दे दिया, या अजय मंडल दे दिया और उसका सामने स्पोर्ट्स के नाम दे दिया और सही मिलान करने को बोल दिया गया, तो आप लोग इसके लिए भी तैयार रहिएगा। तो निशा भोयर कौन से खेल से जुड़ी हुई है, एकदम रट लीजिए, बॉडी बिल्डिंग से। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस रंगकर्मी को इस वर्ष यानी कि 2019 में संगीत नाटक अकादमी से सम्मानित किया गया था? यहाँ पर मैंने बोला ना एक दो क्वेश्चन मिसलेनियस का भी करेंगे, तो चलिए इसके सामने ऑप्शन है आप लोगों के सामने, बताइए। दीपक विराट तिवारी, आशीष तिवारी, नीरज तिवारी, राकेश तिवारी। ये क्वेश्चन इस साल इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है मैं बताऊंगा। छत्तीसगढ़ के किस रंगकर्मी को इस वर्ष 2019 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? उनका नाम है दीपक विराट तिवारी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही जवाब है। और ये क्वेश्चन दीपक विराट तिवारी, ये जो पर्सनालिटी हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इनका एक बेटा था 30 वर्षीय, ये भी इसी क्षेत्र में जुड़ा हुआ था, कलाकार था ये भी, और इनका जो है 30 वर्ष के उम्र में निधन हो गया। तो दीपक विराट तिवारी, इनके बेटे का नाम था सूरज विराट तिवारी, 30 वर्ष की उम्र में निधन हो गया था। ये भी एक बहुत छत्तीसगढ़ के फेमस पर्सनैलिटी थे जो कि यहाँ पर रंगकर्मी से जुड़े हुए हैं और इनके पिताजी को इसी साल 2019 में साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और नाम था दीपक विराट तिवारी। ठीक है, ध्यान में रखिएगा, यहाँ से भी आप लोगों से क्वेश्चंस बन सकते हैं। ठीक, चलिए इसके बाद एक और मिसलेनियस का क्वेश्चन आप लोगों के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, बताइए। हाल ही में छत्तीसगढ़ के जाने माने व्यक्ति आशीष सेंद्री का निधन हो गया।
आशीष सेंद्रे को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र के लिए ख्याति प्राप्त था? छत्तीसगढ़ के ये भी एक इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी थे जिनका इस साल निधन हो गया। ऑप्शन है आपके सामने एक छत्तीसगढ़ी सिनेमा, आदिवासी उत्थान, ग्रामीण अर्थव्यवस्था या फिर छत्तीसगढ़ी राजनेता थे। तो बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? आशीष सेंद्रे जो थे वो छत्तीसगढ़ के सिनेमा से जुड़े हुए थे और मात्र 46 वर्ष की उम्र में इनका 10 जुलाई 2019 को जो है निधन हो गया और इन्होंने अपनी फिल्मी करियर का शुरुआत किया था 2000 में। छत्तीसगढ़ का एक बहुत ही फेमस फिल्म था मोर छैया मोर भुइयां, सन 2000 में इन्होंने शुरुआत किया था और छत्तीसगढ़ के फिल्मों में, छत्तीसगढ़ी फिल्मों में या फिर भोजपुरी फिल्मों भी में भी इन्होंने काम किया था और 100 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके हैं। तो नाम याद रखिएगा आशीष सेंद्रे का। ठीक, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिर से आपका एक इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपका नौवीं सब जूनियर नेशनल हॉकी प्रतियोगिता 2019 का आयोजन छत्तीसगढ़ के किस जिले में किया गया? ठीक है, आपके सामने ऑप्शन है option A Raipur, option B Bilaspur, option C Rajnandgaon या फिर ऑप्शन डी दुर्ग। देखिए अगर इस क्वेश्चन का आपने पहले नहीं पढ़ा है या एनालिसिस नहीं किया है तो जाहिर सी बात है आपके मन में दो ऑप्शन पे यहाँ पर डाउट होगा, एक होगा रायपुर और दूसरा होगा राजनांदगांव, क्योंकि इन दोनों जगहों पे इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम बनाया गया है। लेकिन नौवीं सब जूनियर नेशनल हॉकी प्रतियोगिता 2019 का आयोजन बिलासपुर में किया गया। बिलासपुर में कहाँ? वहाँ बहतरई में एक हॉकी स्टेडियम बनाया गया, वहीं पर इस नौवीं सब जूनियर नेशनल हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया 17 जून से लेकर 2 जुलाई तक। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन बी होगा। साथ साथ में करते चलिएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन सारे जितने भी यहाँ पर मैंने पहले भी बताया था ना कि सिर्फ और सिर्फ सेलेक्टेड क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा हूँ और यहाँ से अगर आपके प्रश्न पूछे जाने की बहुत अधिक तक संभावना बनती है तो आप लोग मेरे साथ करते चलिएगा, किसी भी चीज़ को छोड़िएगा मत, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक और मिसलेनियस का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसका भी। छत्तीसगढ़ के किस निवासी का नाम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा द्वारा मंगल ग्रह पर भेजा जाएगा? ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं। तो इसका जो ऑप्शन है आप लोगों के सामने, नीतू पाठक, अनीता राठौर, अंजुमा चौधरी या फिर महिमा बंसल। बताइए इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा। मैंने वीकली करंट अफेयर में सारी चीज़ों को पढ़ा रखा है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ रिकॉल करते चलिए। चलिए तो मैं बताता हूँ इस क्वेश्चन का सही जवाब जो होगा वो होगा नीतू पाठक। नीतू पाठक जो है अमेरिका द्वारा अंतरिक्ष में भेजे जाने वाला मंगल ग्रह, ये मंगल ग्रह अमेरिका द्वारा 2021 और 22 में भेजा जाएगा। उसी मंगल ग्रह पर जो है निशा भोयर का नाम उच्च सैटेलाइट के साथ में भेजा जाएगा। और निशा भोयर छत्तीसगढ़ में कहाँ की रहने वाली हैं? ये रहने वाली हैं कुनकुरी ब्लॉक, ये आता है आपका जसपुर जिले में। अब यहाँ पर एक सवाल थोड़ा सा बात कर लेते हैं, हालांकि कोई मतलब नहीं है बात करने का इसका। आप लोग के मन में ये सवाल और आ रहा होगा कि पूरे दुनिया में निशा भोयर का नाम मंगल ग्रह पे नासा क्यों भेजेगा, इसके पीछे तो कुछ तो उद्देश्य होगा ना। तो एक्चुअली में नासा ये चाहता है कि 2021 और 22 में जो उसका मंगल ग्रह जाएगा, उस पर पूरी दुनिया के विभिन्न लोगों का, कुछ-कुछ लोगों का नाम भी वहाँ पर भेजा जाए। ये नासा का इनिशिएटिव है और पूरी दुनिया से नाम मंगाए गए थे, कुछ ड्राफ्ट के जरिए या फिर कुछ उसके वेबसाइट पर जाकर लोगों ने अपना नाम भेजा था। उसके बाद नासा ने कुछ लोगों का नाम सेलेक्ट करके हर देश से किसी एक, एक या दो या चार या पांच नाम सेलेक्ट करके उसको नासा जो है मंगल ग्रह पर भेजे, भेजेगा। तो जिसमें छत्तीसगढ़ की जो नीतू पाठक है इनका भी नाम सेलेक्ट हुआ था। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। कुछ अलग टाइप के इनिशिएटिव है नासा के और छत्तीसगढ़ का नाम आया है तो हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से बन जाए। चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन एक और स्पोर्ट्स से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाल ही में छत्तीसगढ़ की यासी जैन ने यूरोप की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्ब्रुस पर सफल चढ़ाई की है। यासी जैन छत्तीसगढ़ के किस जिले की निवासी हैं? यासी जैन पर्वतरोही बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है छत्तीसगढ़ की और छत्तीसगढ़ की पहली ऐसी महिला है जो एक यात्रा पे निकली है और ये यात्रा है इनका सात महाद्वीप के सबसे ऊंची चोटी पे चढ़ने का। यानी कि जितने भी सात महाद्वीप हैं हमारे पूरी दुनिया में और उस सातों महाद्वीप का जो सबसे ऊंचा चोटी होगा उस पर चढ़ाई करने का एक यात्रा पर निकली है यासी जैन और यासी जैन रहने वाली हैं आपके रायगढ़ जिले की। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब पहले सुन लीजिए, ऑप्शन डी आपका सही जवाब है। यासी जैन का ये यात्रा आपका शुरू हुआ एक जुलाई 2019 से और सात महाद्वीपों की चोटी पर चढ़ेंगी। तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ की पहली महिला पर्वतरोही हैं जो इस तरह के मिशन पर निकली हैं और नाम है यासी जैन। यासी जैन कहाँ की रहने वाली है इस बात को भी आप लोगों को ध्यान रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है। हाल ही में छत्तीसगढ़ निवासी अंजलि पटेल ने रिले रेस तैराकी प्रतियोगिता में एशियन रिकॉर्ड बनाया है। अंजलि पटेल किस जिले की रहने वाली हैं? रिले रेस प्रतियोगिता एक तैराकी प्रतियोगिता है और इसका आयोजन किया गया था अमेरिका में। आपको बताना है अंजलि पटेल कहाँ की रहने वाली हैं, तो मैं बताता हूँ अंजलि पटेल यहाँ रहने वाली हैं आपके जांजगीर चांपा की। तो सबसे पहले तो अंजलि पटेल कहाँ की रहने वाली है ये क्लियर हो गया। अंजलि पटेल किस खेल से संबंधित हैं ये आपके सामने क्लियर हो गया, तैराकी प्रतियोगिता से संबंधित है। अंजलि पटेल ने अमेरिका के कैटलीना चैनल स्विमिंग फेडरेशन की तरफ से एक तैराकी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था अमेरिका में ही। इसमें इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता था। और अगर हम अंजलि पटेल के पूरे कैरियर की बात कर लें तो ये पूरे कैरियर में अपने अब तक सत्रह गोल्ड मेडल जीत चुकी हैं, इसके अलावा बीस सिल्वर मेडल भी जीत चुकी हैं और इसके अलावा बारह ब्रॉन्ज मेडल भी जीत चुकी हैं। और अगर हम लोग तैराकी प्रतियोगिता में इनके कैटेगरी में बात करें तो ये पूरे देश भर के दूसरे नंबर की खिलाड़ी आती हैं। नाम फिर से एक बार बोल रहा हूँ, अंजलि पटेल किस खेल से संबंधित है तो याद रखिएगा तैराकी प्रतियोगिता से संबंधित है। कहाँ की रहने वाली हैं इस बात को ध्यान रखिएगा, ये रहने वाली हैं आपकी जांजगीर चांपा की।
ठीक, याद रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी होता है ना लॉजिक वहां पर भी लगाना पड़ जाता है, क्योंकि अगर तैराकी से संबंधित अंजलि पटेल का नाम है और आपके सामने क्वेश्चंस घुमाकर कुछ और पूछा जाए तो नाम ही जब सामने आ गया अंजलि पटेल तो सीधा-सीधा आप तैराकी से संबंधित वहां पर आंसर लगा सकते हो। ठीक है, चलिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रूस में आयोजित वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग में छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता है? ये आपका दिसंबर का ही करंट अफेयर का न्यूज़ है। ऑप्शन है आपके सामने Nami Rai, option B Manishi Singh, option C Sonam Sahu या फिर ऑप्शन डी अनुराधा वाजपेयी। तो ठीक है, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है आपका नमी राय। इन्होंने हाल ही में रूस के मॉस्को में आयोजित वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग में इन्होंने जो है 50 देशों के प्रतिद्वंदियों को हराकर गोल्ड मेडल जीता है छप्पन किलोग्राम के कैटेगरी में, छप्पन किलोग्राम कैटेगरी में। तो सबसे पहला प्रश्न आपसे यहाँ पर यह पूछा जा सकता है कि नमी राय किस खेल से संबंधित है, छत्तीसगढ़ की निवासी। तो नमी राय जो है वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग खेल से संबंधित है, इस बात को यहाँ पर आप लोग ध्यान रखिएगा। और नमी राय जो है वो आपके रहने वाली हैं रायपुर की ही, तो नमी रॉय के बारे में आप लोग याद रखिएगा, इनका पूरा नाम है नमी रॉय पारेख। ठीक है, चलिए इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में बीसवीं सीनियर एशियाई वॉलीबॉल वॉलीबॉल स्पर्धा 2019 के लिए चयनित भारतीय टीम में छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी को शामिल किया गया है? ऑप्शन है दीपेश सिन्हा, ऑप्शन बी है अर्जुन कंवर, ऑप्शन सी उपेंद्र कुशवाहा या फिर ऑप्शन डी रजत कुमार। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए दीपेश सिन्हा। इनका चयन किया गया था एशियन वॉलीबॉल वॉलीबॉल जो चैंपियनशिप का आयोजन होने वाला था 2019 में, तो जो नेशनल टीम थी तो नेशनल टीम में छत्तीसगढ़ के भिलाई के रहने वाले दीपेश सिन्हा का चयन किया गया था। अगर छत्तीसगढ़ में वॉलीबॉल खेल से संबंधित अगर दीपेश सिन्हा का नाम आता है तो सीधा सीधा आप इनके ऑप्शन पे टिक, टिक लगा दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि अभी हाल ही में आप लोगों को पता है कि साउथ एशियन गेम्स का आयोजन भी किया गया था। इस साउथ एशियन गेम्स में भी भारतीय टीम ने गोल्ड मेडल जीता वॉलीबॉल प्रतियोगिता में, और वॉलीबॉल प्रतियोगिता की टीम में छत्तीसगढ़ के भिलाई के निवासी दीपेश सिन्हा भी शामिल थे। तो याद रखिएगा दीपेश सिन्हा छत्तीसगढ़ के किस खेल से संबंधित है, दीपेश सिन्हा छत्तीसगढ़ के निवासी किस खेल से संबंधित है, तो आंसर होगा आपका वॉलीबॉल। ठीक, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक फिर से आपके सामने मिसलेनियस का क्वेश्चन आ रहा है, कौन बनेगा करोड़पति के ग्यारहवें सीजन के पहले एपिसोड में छत्तीसगढ़ के किस बेटी को हॉट सीट पे बैठने का अवसर प्राप्त हुआ? कौन बनेगा करोड़पति सोनी टीवी पर आने वाला एक बहुत ही प्रसिद्ध एक प्रतियोगिता होता है जो अमिताभ बच्चन द्वारा होस्ट किया जाता है। इसका ग्यारहवां सीजन इस साल आयोजित किया गया, 19 अगस्त से शुरू हुआ और छत्तीसगढ़ की चित्ररेखा राठौर जो है इस ग्यारहवें सीजन के पहले एपिसोड में हॉट सीट पर बैठी, छत्तीसगढ़ की निवासी हैं इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। चित्ररेखा राठौर जो है अभी वर्तमान समय में रायपुर के रामकृष्ण हॉस्पिटल में वहां पर डॉक्टर हैं। तो नाम याद रखिएगा चित्ररेखा राठौर का।
जो कि ग्यारहवें सीजन में केबीसी के हॉट सीट पर बैठने वाली व्यक्ति बन गई थी और ये छत्तीसगढ़ की थी, इसलिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, चलिए इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 के लिए छत्तीसगढ़ के कितने खिलाड़ियों का चयन किया गया है? खेलो इंडिया यूथ गेम से संबंधित क्वेश्चंस आ चुके हैं आपके cgpsc में, पहले ही बता दे रहा हूँ। सबसे पहले बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि इस बात को ध्यान रखिएगा कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2020 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? असम के गुवाहाटी में 9 जनवरी से लेकर 22 जनवरी तक किया जाएगा। सबसे पहला सवाल आपका ये हो गया। इसमें जो है टोटल भारत के जितने भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं सब हिस्सा लेते हैं। अब इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा, छत्तीसगढ़ से कितने खिलाड़ी भाग ले रहे हैं, तो ये आपके टोटल हो जाते हैं 104। ठीक है, पिछले साल यानी कि 2019 में जब खेलो यूथ गेम का आयोजन किया गया था तो छत्तीसगढ़ के चौरासी खिलाड़ियों ने इसमें भाग लिया था। और 2019 का संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था, इस बात को ध्यान रखिएगा, पुणे में आयोजित किया गया था। और उससे पहले 2018 का संस्करण कहाँ आयोजित किया गया था, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, वो दिल्ली में आयोजित किया गया था। और यह इसका तीसरा संस्करण ही है, पहला दिल्ली, दूसरा पुणे और तीसरा असम के गुवाहाटी में। छत्तीसगढ़ के 104 खिलाड़ी इसमें हिस्सा ले रहे हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। और खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन जो है केंद्रीय खेल एवं युवा कल्याण मंत्रालय द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। तो इन सब बातों को जो है आप लोगों को यहाँ पर ध्यान में रखना है। एक क्वेश्चन और था यहाँ पर, छत्तीसगढ़ क्रिकेट एसोसिएशन द्वारा किसे रणजी 2019 बीस हेतु छत्तीसगढ़ टीम का कप्तानी किया गया है? ये क्वेश्चन मैं पहले भी करवा चुका हूँ और आपसे नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर करने के लिए भी बोला हूँ, तो इन बातों को ध्यान में रखिएगा। जितने भी मैंने स्पोर्ट्स से रिलेटेड यहाँ पर पर्सनालिटी का नाम बताया, उन सबका नाम याद रखिएगा, किस खेल से संबंधित है वो याद रखिएगा, कौन से किस खेल में प्रतियोगिता में जीत यानी कि विजयी प्राप्त किए हैं, इन सब बातों को ध्यान रखिएगा, क्योंकि हर साल यहाँ से एक या दो क्वेश्चंस बनते ही हैं। तो आज के वीडियो में जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए, जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पर कर पाए, वहाँ से एक ना दो क्वेश्चन आपसे बनने की संभावना बन जाती है, तो इसलिए बहुत ध्यान से इसको करिएगा। और अब आपको करना यह है कि आपने जितने भी वहाँ पर अटेम्प्ट किए और जितने आपके सही हुए हैं वो एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। और छत्तीसगढ़ वीकली करंट अफेयर वाला आपको आज से कल मिल जाएगा। तो जो जो नई चीज़ें होती आ रही हैं ना, जैसे आप मान लो कि यहाँ पर आपका आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया, इसके अलावा और कुछ कुछ जो जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, छत्तीसगढ़ को कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मिले हैं नेशनल लेवल के, तो वो सारे वीकली करंट अफेयर वाला सेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो उसको छोड़िएगा मत, उसको करते चलिएगा, ठीक है। साथ साथ में इसके अलावा बाकी वीडियोस को भी देखते रहिए, वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक कीजिएगा। और एफटीआर का मेगा टेस्ट जो राज्य स्तरीय है राज्य स्तरीय पे वैसा माहौल क्रिएट करवाना, यानी कि जिस तरह से आपका CGPSC prelims exam conduct करवाता है वो आपके ऊपर में जिम्मेदारी बनती है। आप अपने दोस्तों तक शेयर करें, क्योंकि जितना ज़्यादा लोग इस एग्ज़ाम को देंगे उतने ज़्यादा लोगों के बीच में आपको रैंकिंग मिलेगी, तो एक प्रॉपर वैसा माहौल हम दे पाएंगे। तो अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए उस टेस्ट के बारे में। एक जनवरी से रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, वेबसाइट पर विजिट कीजिए, आप हमें कॉल करके सारी जानकारी ले लीजिए। किसी भी तरह से किसी भी प्रकार का डाउट होता है तो आप हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।